एक समय की बात है, एक घने जंगल में एक खरगोश रहता था, जो अपनी तेज दौड़ने की क्षमता पर बहुत गर्व करता था। वह अक्सर अपनी गति पर इतराता और बाकी जानवरों का मजाक उड़ाता था कि वे उसके मुकाबले कितने धीमे हैं। खरगोश हिरण को पीछे छोड़ देता, लोमड़ी को पार कर जाता और गिलहरियों को बहुत पीछे छोड़ देता और उनकी कोशिशों पर हंसता रहता। एक दिन जब वह अपनी गति की शेखी बघार रहा था, उसने धीरे धीरे चलने वाले कछुए को दौड़ के लिए चुनौती दी। खरगोश ने इस विचार पर जोर से हंसते हुए सोचा कि यह तो बहुत ही आसान जीत होगी। लेकिन कछुआ, जो खरगोश के घमंड से तंग आ चुका था, ने शांत मन से चुनौती स्वीकार कर ली। बाकी जानवर यह अनोखा मुकाबला देखने के लिए इकट्ठे हो गए। लोमड़ी ने दौड़ की शुरुआत की रेखा बनाई और उल्लू ने दौड़ के अंत को एक दूर के पेड़ पर निर्धारित किया। जैसे ही दौड़ शुरू हुई, खरगोश तीर की तरह भागा और जल्द ही कछुए को बहुत पीछे छोड़ दिया। अपनी जीत पर पूरा विश्वास रखते हुए खरगोश ने आधे रास्ते में एक पेड़ की छांव में आराम करने का सोचा, यह मानते हुए कि कछुआ उसे पकड़ने में बहुत समय लेगा। वहीं दूसरी ओर कछुआ धीरे धीरे लेकिन लगातार चलता रहा। वह बिना रुके चलता रहा। उसके मन में बस दौड़ पूरी करने का इरादा था। वह चुपचाप खरगोश के पास से गुजर गया, जो गहरी नींद में था, और अपनी मंजिल की ओर बढ़ता रहा। खरगोश, जो अपनी गति पर अति आत्मविश्वास से भरपूर था, काफी देर तक सोता रहा। जब वह जागा तो उसने देखा कि कछुआ कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। घबराकर वह तेजी से दौड़ने लगा, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी। जैसे ही खरगोश दौड़ की अंतिम रेखा पर पहुंचा, उसने देखा कि कछुआ पहले ही उसे पार कर चुका था और जीत चुका था। बाकी जानवरों ने कछुए के लिए तालियां बजाईं, जिसने साबित कर दिया कि धीरे और लगातार जीत की कुंजी है। खरगोश को उस दिन एक महत्वपूर्ण सबक मिला। घमंड और अति आत्मविश्वास असफलता का कारण बन सकते हैं, जबकि निरंतर प्रयास और दृढ़ संकल्प से जीत हासिल की जा सकती है। उस दिन के बाद से खरगोश ने शेखी बघारना बंद कर दिया और दूसरों का अधिक सम्मान करने लगा। कछुआ जंगल में धैर्य और स्थिरता का प्रतीक बन गया। इस प्रकार जंगल के जानवर अपनी अपनी ताकतों के साथ शांति से रहने लगे, लेकिन वे हमेशा उस दिन को याद रखते थे जब कछुए ने खरगोश को एक अमूल्य सबक सिखाया था।